हेलो फ्रेंड्स, माइनेम इस तन्वीर, फ्रॉम वीगाटो एससरीज वाशी, नभी मुंबई, इनोवा क्रिस्टा, विद द मैकेंस तेल लाइट्स, अर बैक इन स्टॉक दोस्तों, बीच में स्टॉक नहीं था, मैकेंस टेल लाइट्स एन अलफा टेल लाइट्स, जो मेड इन टैवान की आती है, दोस्तों, वो बैक इन स्टॉक है, फिट्मेंट, फिनिशिंग, स्टेंड आउट, और एक प्रेजन्स देखिए, एक सिर्फ हमने तेल लाइट्स की हुई है, दोस्तों, स्मोक कलर की जो तेल लाइट्स आती है, जो हमने इन्स्टॉल की है, विद द matrix indicators के साथ में इसमें off mode में भी आपको off mode है on नहीं है लेकिन फिर भी इसका एक presence बनता है यह तो night का time है दोस्तों जो मैं shoot कर रहा हूँ दिन में तो इसकी बात अलग है the matrix indicators आप right and left आप चेक कर सकते हैं matrix indicators के साथ लेकिन इसकी एक जो खास बात आती है आप देख सकते हैं जो side borders रहते हैं वो प्यानो black रहते हैं जो चाइना की जो light रहती है वो transparent color की रहती है और जो यह टैवान की जो भी टेल लाइट रहती है एक एक इसकी fitment देखिए आपको ना किदर से भी gap दिखाई देगा लेकिन प्यानो black finish के इसके borders रहते हैं तो दोस्तों please comment करके ज़रूर बताना की यह टेल लाइट आपको किस तरीके से लगी है और हर वक्त मैं जो चीज प्रमोट करता हूं एक ब्रैंड प्रमोट करता हूं एक quality प्रमोट करता हूं जिससे एक standout आता है कार का अब आते हैं फ्रेंट प्रोफाइल आफ दा कार में फ्रेंट में लो बीम हाई बीम हाई पावर्स एलेडी हमने इंस्टॉल की है और प्रोजेक्टर्स होक लैंप्स में हमने इंस्टॉल किये हैं लेकिन एक जो ग्रिल है हमने क्रोम इसमें श्टिकॉन किया हुआ है यह कार का कुछ डिफरेंट कॉनसेप्ट था कस्तमर की करेंट की requirement थी रिक्वार्मेंट थी मुझे क्रोम ग्रिल पसंद है तो हमने ये कार में क्रोम ग्रिल इंस्टॉल की हुई है ये stikon आती है आफ्टर मार्केट ग्रिल यह तो दोस्तों, प्लीज मुझे बताना, साइड प्रोफाइल आफ दा कार में, फुट स्टेप इंस्टॉल की है, क्योंकि कस्टमर की रिक्वार्मेंट थी, लेकिन फिर से मैं बोलूँगा, इंटिरियर पोर्शन आफ दा कार में, इंस्टॉल की है, और काफी बढ़िया इसकी फिटिंग लग रही है, इलुमिनेटेड कफ फ्लेट्स हमने ये कार में इंस्टॉल की है, सॉफ लेदर का स्टेरिंग का रैप, इसकी स्टिचिंग वर्ग भी आप देख सकते हैं, एम्बियन लाइटिंग भी हमने ये कार में इंस्टॉल की है, लेकिन रियर की भी सीट कवर की आपको फिट्मेंट दिखाना चाऊँगा दोस्तों, और जो डोर पैनलिंग का भी है, आप देख सकते हैं कि फिट्मेंट, फिनिशिंग और एजिंग वर्ग हम किस तरीके से करते हैं, आज का वीडियो शॉट एंड स्वीट है, मेन आप लोगों को बताना ज़रूरी था कि ये जो टेल लाइट से आचुकी है, चारो डोर्स में हमने प्रीमियम डैंपिंग की हुई है, चारो कॉंपोनेंट्स हमने ये कार में इंस्टॉल किये हैं, प्लेयर हमने चेंज नहीं किया है, कस्टमर को मैंने पहली बोला, प्लेयर चेंज करने की ज़रूत नहीं है, कैमरा लगके नहीं आता है, तो हमने ये कार में कैमरा भी इंस्टॉल किया हुआ है, quality है इंडिया में किदर से भी रहे लेकिन go for the quality यह जो टेललाइट साथी है मेकाइंस एंड अलफाड की अलफाड वाली जो आती है सेट औफ फाइव पीसेज की आती सेट तो हमने यह चीजह इनको सजेशन दी वही है मिश्टर विकास चोहांत सर प्रॉम रत्नागेरी आमची महाराश्टाची का रहा है क्रिस्टा पुरी अपग्रेट की है सर से एक रिव्यू लेना चाहेंगे सर का एक्सपीरियन्स कैसा रहा शेयर करना चाहेंगे सर प्लीज सर ने मेरे को गाड़ी बहुत अच्छा तरी से करके दिया बहुत बढ़िया करके दिया जो जो चाहिए और सब मेरे को मिला और उसने अडिशनर मेरे को और अड़ाई दिया और मेरा आम भी अच्छा तरी से विप किया और उनके स्टाप भी बहुत अच्छा तरी से सर्वीज कुछ प्रोलन है आप कुभी गाड़ी देगे आपकी आप इसर के पास विजिट कीजिए तेंक्यू सब्सक्राइब लेके गाड़ी आई थी अब भी गाड़ी देख रहे हैं बेसिक से गाड़ी अभी पूरा टॉप बना दिये और गाड़ी का पूरा लुक चेंज हो गया है अब देख रहे हैं और यहाड़ी अब गाड़ी यह पूरा टॉप फी मोडल लग रहे और इदर का सर्वीज भी अच्छा है और स्थाफ भी अच्छा है और अब अब कभी बहा हो आऊ आपको बेस ठील हिल एगे जाओन तेंक्यू सार्फ, अमर्टा टॉप से भी बढ़ का और वीडियो कैसा लगा दोस्तों प्लीज मुझे कमेंट करके बताना ड्राइब सेफ ली एंड थैंक यू फ्रेंड फ्रेंड वांसर्ज